लॉकडाउन लगने के बाद सभी दुकाने बंध हो गई थी लंबे इंतजार के बाद जिलाप पर्षासन के आदेश पर दुकाने धीरे धीरे खुलने लगी और चहल पहल और रोनक सिवान की सरकों पर देखने को मिलने लगा आपको बता दे कि वहीं सिवान की सरकों पर कहीं सोचल डिनसेंज की धजिया वडी तो कहीं सन्नाटा दिखा रिक्सा पर एक आदमी को बैठाना था पर रिक्सा पर दोदो अपनी बैठे दिखाई दिए बिना पर्मिशन की कई मोटसाई की सरक पर दोरने लगी नगट परसत के द्वारा कचरो का अमबार भी सरक पर दिखरा दिखा बात करें विशाल मेगा माट की तो वहां होम डिलेबरी करने का आदेश दिया गया था पर सौपिंग कंप्लेक्स से लोग मार्केटिंग करकर बाहर निकलते दिखाई दिए तो आपको बता दें कि कई तरह का आदेश सीवान में इस तरह से लागू किया गया है दुकान खोलने का आदेश कुछ इस तरह से है एलेक्ट्रोनिक, कम्प्यूटर, मोवाइल, जेवर, घर्डी चसमा की दुकाने जो है कपड़े की दुकान, कॉस्मेटिक की दुकान, प्लास्टिक की दुकान, जुतचपल की दुकान जो है जो मंगलबार, गुरुबार और सनिवार को है वैसे ही सभी दुकाने जो है एक दिन बंद करना एक दिन खोलना है कई तरह की जो पाड़ की दुकान है खोली जाएगी तो आईए आपको सिवान की सरकों पर दिखाते हैं किस तरह से दुकाने कुली और किस तरह का चहल पल सिवान की सरकों पर दिखा झाल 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 कि अच्छा है कि परशाशन के द्वारा आधेश दिया गया है मार्केट खोलने का और इसका तेवार है अच्छे में लोग जो है अपना हीट का तेवार भी करने के लिए जो जरुवत की समाने उसको ले लेंगे लेकिन साथ भी साथ हमें जरुवत है कि हम लोग डाउन का उलंगन भी नहीं करें और रोटल डिस्टेंस का पालन करते हुए अपने समानों को कर दें